चाहिए।
मंदिर से क्या तकलीफ़ हो गई?
अरे दिक्कत तकलीफ़ ये है, एक मिनट सुनो, इस एक मिनट सुनो, शिक्षा को छोड़ के इन्हें सब मंदिर में बैठा दो, मंदिर से पूजा भाई साहब,
मंदिर का तो सरकार देती नहीं पैसा, मंदिर तो मन अरे ए, मेरे के एक सब एक बात समझ में नहीं आती, जब सरकार मंदिर को पैसा दे नहीं रही है, मंदिरों को और मठों का पैसा सरकार खुद वसूलती है, तो आप जब ये आरोप लगाते हैं, वो जो मंदिर बना रहे हैं वो लोगों ने अपने पैसे से बनाया, सरकार ने नहीं दिया उसको।
अरे नहीं, सरकार ने खूब दिया, सरकार तो खूब दे रही है। एक मिनट सुनो, चलो मान रहे अब सरकार ने, अरे जितनी ये एयरपोर्ट और ये तो बेच ही दिए।
सरकार ने नहीं दिया सर। एक जो एक हम्म सरकारें सुविधाएँ दे सकती हैं, जैसे एयरपोर्ट बना दे, सड़कें बना दे, मंदिर के।
अरे एयरपोर्ट छोड़ ही कहाँ है एयरपोर्ट?
पुरानी पेंशन की बहाली के लिए बहुत ज़बरदस्त संघर्ष है और पूर्व सैनिक कह रहे हैं अब आर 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 पार की लड़ाई होगी। सर नाम क्या है आपका?
राजपाल सिंह तोमर।
राजपाल सिंह जी, अब लड़ाई बहुत ज़्यादा मुझे लग रहा है कि बहुत ज़्यादा आगे बढ़ गई है, घर घर से पूर्व सैनिक एग्रेसिव हो रहे हैं और गुस्से में हैं। सरकार अभी तो सुन क्यों नहीं रही?
नहीं, वो तो काम सरकार का है, सुनने का न सुनने का काम सरकार का है, लेकिन सरकार को सुनना चाहिए। जो और आप वन रैंक वन पेंशन का जो पैसा दिया है गवर्नमेंट ने, वो तो दिया है, गवर्नमेंट की इसमें कोई गलती नहीं है, लेकिन जो दिया वो ऐसे आदमियों के सुपुर्द कर दिया, उन्होंने बंदर बांट अपने अफसरों तक ही सीमित कर लिया उसको। जो
आपका कहने का मतलब है कि जो डिस्ट्रीब्यूशन हुआ पैसे का उसमें ज़्यादा गड़बड़ हुई है।
उसमें ज़्यादा गड़बड़ हुई है। और जो हमारी वीरांगनाएं हैं, उनके आदमी थे वो तो वीरगति को प्राप्त हो गए, उनके बच्चे भी हैं, वो विधवा हो गई है, उनको भी अपना घर चलाना है, बच्चों की शिक्षा के बारे में भी उनको खर्च करना है, लेकिन उनको बिल्कुल मिनिमम पेंशन, फैमिली पेंशन वही मिल रही है। और एक अफसर की और एक ओ आर या जे सी ओज की जो फैमिली है, उनमें और उसमें दिन रात से भी ज़्यादा का अंतर है।
बहुत गंभीर बात कह रहे हैं कि उसमें भी। नमस्कार साथियों, मैं मनोज स्वराजी स्वागत करता हूं आपका Mini Sansad के मंच पे धरने का एक सौ बाईसवां दिन। लगातार Jantar Mantar पर पूर्व सैनिकों का OROP की विसंगतियों के लेके धरना जारी है। धरना धीरे धीरे जोर पकड़ रहा है। धरने में बहुत सारे तरह तरह के इवेंट हुए, कुछ बाधाएं आई, लेकिन उसके बावजूद भी पूर्व सैनिक डटे हुए हैं। आज यूपी के बागपत से कुछ पूर्व सैनिक आए हैं और क्या कहना चाहते हैं ये, आइए इनसे बात करते हैं। सर नाम क्या है आपका?
मेरा नाम भूतपूर्व सैनिक ओम प्रकाश सिंह तोमर, डिस्ट्रिक्ट बागपत से बड़ौत ब्लॉक का अध्यक्ष बोल रहा हूँ मैं।
क्या माहौल है आपके क्षेत्र?
माहौल यह है कि जो हमारे फौजियों के साथ में ऐसा अन्याय हो रहा है, अफसरों ने कराया, गवर्नमेंट ने कराया, किसी ने भी कराया, उसमें सुधार ले आना चाहिए। अगर सुधार नहीं आया तो हम ये धरना हमेशा के लिए यहीं रखेंगे। आज मैं भारत के प्रधानमंत्री से नम्र निवेदन करके कहता हूँ कि इस बात पर ध्यान दे। उस दिन भी भारत के प्रधानमंत्री ने रिवाड़ी के अंदर हमारे ऊपर रैली की थी, केवल हमारे ऊपर, फौजियों के ऊपर। आज उस पर बात पर ध्यान नहीं दे रहा। और हमने ही भारत के प्रधानमंत्री को, भारतीय जनता पार्टी को जिताया था फौजियों ने, और हराने का काम भी हम जानते हैं। अगर हमारी सुनवाई नहीं हुई तो भारत के प्रधानमंत्री सुन लो, भाजपा पार्टी पूरी सुन लो,
अमेरिका में गए हैं साहब वो,
अमेरिका में गए, जाने दो, अमेरिका में गए, कोई बड़ा काम नहीं कर गए, सब कुछ मिल रहा है।
एलन मस्क मिल रहा है उनसे।
पर एक मिनट प्लीज, आप थोड़ा सा वो दे मेरे को, आप कहीं भी भेज लो, अगर भारत की सेना इससे सुखी नहीं रही तो देश की जनता को खुश नहीं कर सकता, सुखी नहीं रख सकती।
क्यों सुनेंगे छोटे लोगों की, बड़े बड़े लोग? वो तो कह रहे हैं बहुत सारा वो कर दिया।
कहने को हमारी तनख्वाह घटा दी, पेंशन पर कमी कर रहा और कम कर दिया, जबकि हम हमेशा बॉर्डर पर रहते हैं। इसके साथ में मैं ये भी कहूँगा, बीएसएफ, सीआरपी, इनकी पेंशन नहीं कटनी चाहिए थी। और मैं तो महामहिम राष्ट्रपति से कहूँगा, मेरी अपील महामहिम राष्ट्रपति जी से है फिलहाल कि अगर प्रधानमंत्री नहीं सुन रहा है, नहीं कार्रवाई कर रहा है, तो देश के राष्ट्रपति को, भूतपूर्व सैनिकों को और बीएसएफ, सीआरपी, इनकी पेंशन पे भारत के राष्ट्रपति को ध्यान देना चाहिए। उनके संग
भारत भारत सुपर पावर बन रहा है। मोदी जी के अभी जो अमेरिका में गए हैं, दुनिया की बड़ी डीलों में से एक डील करेंगे। बड़े बड़े हवाई जहाज़ खरीद रहे हैं, ड्रोन खरीद रहे हैं, तोपें खरीद रहे हैं। किसके लिए खरीद रहे हैं?
आप बताओ मेरे को क्या क्या खरीद रहा है, जो भी बताना आप एक बार बता दें। भारत की इतने सेना
कहाँ से आएगा पैसा? इतना पैसा अगर सब पेंशन में ही चला जाएगा तो कहाँ से आएगा?
अब से पहले उन्नीस सौ सैंतालीस में देश देश आज़ाद हुआ था, जब भी सबको पेंशन मिलती थी, ये पैसा गया कहाँ?
लेकिन संख्या, ये संख्या तो बढ़ती जा रही है।
एक सोच में सुनो, संख्या नहीं बढ़ रहा, पैसा व्यापारी।
पेंशनधारी कह रहे हैं पेंशन का, हाँ
एक मिनट भाई साहब, या तो अपनी कह लो या मेरी सुन लो।
आपकी सुनेंगे।
हाँ सुनो, भारत का पैसा उस समय पे सबको पेंशन दी जाती थी, सबको, किसी पे इतना टैक्स नहीं था। आज जनता पे इतना टैक्स लगा दिया।
वो आरोपी था उस समय।
और अभी था, सब कुछ था, मगर आज सब कुछ अरे काट दिया का, ये अब कराना, ये जो पैसा काटा है फौजियों का, फौजियों का पैसा काटा है, ये गलत किया गया है।
फिर फिर ये तो कह रहे, फिर ये क्यों कह रहे हैं कि वो आरोपी लागू?
क्योंकि और मैं भारत के प्रधानमंत्री से ये कहता हूँ, छह महीने जिस स्थिति में हम रहते हैं, भूतपूर्व सैनिक रहते हैं, सीआरपी बीएसएफ रहती है, छह महीने रोक कर दिखा दे। और मैं ये कहूँगा और कुछ नहीं, अब प्रधानमंत्री की एक मिनट सुन, अपनी पेंशन कम कर दो ना, क्यों जनता पर टैक्स बढ़ा रहे हैं?
प्रधानमंत्री, हाँ हाँ।
अपनी पेंशन कम कर दो सभी नेता, भारत में पैसे की कमी नहीं, हर एक
पेंशन तो दी है उन्होंने, कम नहीं करी है।
किसको दी है?
कहते हैं कि OROP मोदी जी नहीं लागू करे।
अरे अरे सुनो, टीचर मास्टर सबकी काट दी है पेंशन, केवल नेताओं की पेंशन है इस देश में, और नेताओं के भत्ते हैं, क्यों काटते हैं दूसरों के भत्ते?
रेलवे में बुढ़ापे पे किराया बढ़ा दिया, मगर रेल मंत्री का क्यों कम है?
क्या मेरा एक सवाल सुनिए, क्या मोदी सरकार आने से पहले OROP मिलती थी?
रेल मंत्री सुनिए, बोलिए।
हाँ जी, हाँ जी, एक मिनट,
नहीं मिलती। अरे
नहीं मिलती थी,
किसने दी फिर?
दी मोदी ने, लेकिन जो टैक्स लदे हैं वो किसने लगाए हैं, कितने परसेंटेज टैक्स की रिकवरी हुई है वो आप देखो ना।
हाँ, ये बात सही, ये बात से मैं आपकी से सहमत हूँ। अभी एक बात बताइए, पेंशन जब उन्नीस सौ सैंतालीस की सर ने बात की, पेंशन मिलती थी, उस समय पूर्व फौजियों की संख्या कम थी। अब धीरे धीरे जो पेंशन का जो बजट है बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। अगर सब पैसा पेंशन में ही चला जाएगा तो आधुनिकीकरण कैसे होगा? ये उनका तर्क है सरकार का।
अच्छा, दो वर्ग हैं, एक तो किसान है, एक जवान है।
बता दो,
हम्म,
नारा किसने दिया था? लाल बहादुर शास्त्री ने।
लाल बहादुर,
आज किसान और जवान जितना बेकार कर दिया ना इस गवर्नमेंट ने, इतना कभी नहीं हुआ है।
आप तो अभी कह रहे हो कि इसी गवर्नमेंट ने OROP2 दिया, ये OROP 1 आया,
ओ हाँ, हम कह रहे हैं इसने दिया, लेकिन वो को, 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 को वो
फिर गया कहाँ वो?
वो वो
अफसरों में गया है,
तो फिर अफसरों की
पैसा सब अफसरों के वो अफसरों में गया, नहीं आया नीचे पैसा।
वो अफसरों में गया है।
मतलब उसने दिया ना,
जो हमारी वी,
भाई
सरकार ने दिया,
जो हमारी वीरांगनाएं हैं,
हम क्यों कैसे कहते, सुनो एक मिनट, हम क्यों कहते एक पैसा दिया है, पैसा दिया तो उसका सही से डिस्ट्रीब्यूशन क्यों नहीं किया?
ये बात देख, ये जो पॉइंट है कि सरकार के लिए ये जो बहुत बड़ा पॉइंट है कि पैसा दिया है, ये तो ये भी मान रहे हैं, लेकिन ये कह रहे हैं कि जिस तरह का डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए था, अफसरों ने उसमें बहुत ज़्यादा मलाई खा गए और इनके लिए छाछ या दूध भी नहीं बचा, इस तरह की बात है।
सही से डिस्ट्रीब्यूशन क्यों किया?
लेकिन एक चीज़ बताइए, अभी जो जैसे अमेरिका यात्रा है उस पर पूछना चाहूँगा मैं, ड्रोन का सौदा कर रहे हैं, होवित्जर तोपों का सौदा कर रहे हैं, ये सब किसके लिए कर रहे हैं? देश के लिए तो कर रहे हैं, पैसा तो यहाँ भी चाहिए, तो बजट तो होता है ना, बजट में कैसी थोड़ा कम ज़्यादा करके होता है।
बजट उस चीज़ का बढ़ाया जा सकता है जो हमारे पास अवेलेबल है। आज शिक्षा की कमी है, आज सेना का बजट बढ़ाइए, इनकी पेंशन का बजट बढ़ाइए, मंदिरों का बजट नहीं बढ़ना चाहिए।
मंदिर से क्या तकलीफ हो गई?
अरे दिक्कत तकलीफ ये है, एक मिनट सुनो, इस एक मिनट सुनो, शिक्षा को छोड़ के इन्हें सब मंदिर में बैठा दो, मंदिर से पूजा भाई साहब,
मंदिर का तो सरकार देती नहीं पैसा, मंदिर तो मन, अरे ए, मेरे के एक सब एक बात समझ में नहीं आती, जब सरकार मंदिर को पैसा दे नहीं रही है, मंदिरों को और मठों का पैसा सरकार खुद वसूलती है, तो आप जब ये आरोप लगाते हैं, वो जो मंदिर बना रहे हैं वो लोगों ने अपने पैसे से बनाया, सरकार ने नहीं दिया उसको,
अरे नहीं सरकार ने खूब दिया, सरकार तो खूब दे रही है। एक मिनट सुनो, चलो मान रहे अब सरकार ने, अरे जितनी है ये एयरपोर्ट और ये तो बेच ही दिए।
सरकार ने नहीं दिया सर। एक जो एक, हम्म, सरकारें सुविधाएं दे सकती है, जैसे एयरपोर्ट बना दे, सड़कें बना दे मंदिर के।
अरे एयरपोर्ट छोड़ ही कहाँ है?
एयरपोर्ट, बंदरगाह, रेलवे
किसने खरीदे
ये पूंजीपतियों ने खरीदे हैं,
खरीदने वालों का नाम।
हैं?
ये पूंजीपतियों ने खरीदे हैं, ये पूंजीपतियों की सरकार है, ये पब्लिक की सरकार नहीं है।
आपको अडानी ने रेल खरीद
ये तो एक छलावा है गवर्नमेंट का।
ये विषय से भटकाव नहीं हो रहा क्या?
ये विशेष
विषय से भटका नहीं, आप भटका रहे हैं हमें।
नहीं, मैंने तो सवाल किया है।
मतलब सवाल क्या?
आपने मंदिर उठाया, यानी आप विषय से जा रहे थे।
यार मंदिर मंदिर की जगह ये कॉलेज खोल देता।
यहाँ यहाँ
मंदिर से तकलीफ क्या है?
मंदिर को की जगह। अरे मंदिर से तकलीफ़ नहीं है।
किसी मस्जिद की जगह कॉलेज खोल दिया जाए तब स्वीकार करेंगे?
अरे मस्जिद के तरह क्यों खोल दिया जाए?
या किसी गुरुद्वारे के
कॉलेज है बतेरे।
या या राष्ट्रपति भवन को, एक मिनट, राष्ट्रपति भवन को बंद करके कॉलेज खोल दिया जाए, क्योंकि एक आदमी रहता है, इतने सारे कमरे हैं, या गांधी, अब मतलब ये मुझे समझ में नहीं आता तर्क कि मंदिर को बंद करके ही कॉलेज क्यों खोला जाए, कॉलेज भी खोले जाएँ, लेकिन मंदिर,
एक मिनट। एक मिनट, सुनो सुनो। अरे जब आप बजट की बात कर रहे हो, पैसा कहाँ से आएगा? यहाँ से आएगा। मैं बता, सुनो, आप ये जा रहे हो।
बजट मंदिर का नहीं देती सरकार। आपको पता है मंदिर का बजट सरकार देती है?
मंदिर का बजट नहीं देती है, हमें पता है,
हाँ तो ये ये आरोप क्यों लगा रहे हैं?
सुनो सुनो।
लेकिन अभी जो विश्व में वाह वाह हो रही है, इंडिया इंडिया का नाम हो रहा है, इंडिया की पब्लिक से आके बात करो ना, पब्लिक क्या कितनी खुश है, इस पब्लिक से बात लो ना।
क्या है? पब्लिक से कहो। अच्छा यो वहाँ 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 करने का, अगर एजुकेशन, सुनिए।
एक पाँच साल पाँच साल एक सांसद रहता है या एक एमएलए रहता है, उसकी तो पेंशन बन गई,
ये वैलिड पॉइंट है आप।
उसकी तो पेंशन बन गई, उसकी पेंशन कोई काटने वाला नहीं है।
नहीं, वैलिड तो कोई भी नहीं बताता। हाँ।
कितने दिन पावर बरती उसने? पाँच साल। जो तीस साल नौकरी कर के आया, जो और डिपार्टमेंट हैं, ये अर्धसैनिक बल है, क्या उनको पेंशन नहीं चाहिए? क्या उनको बच्चे नहीं हैं?
सही है।
जो हमारी वीरांगनाएं हैं, क्या उनको अभी ये और आपी का फायदा नहीं मिलना चाहिए था?
फ़ायदा मिल, मिल
क्या लग रहा है कि पॉलिसी पे लड़ाई है कि सरकार के खिलाफ ही लड़ाई है? क्योंकि
हमारी सरकार के खिलाफ नहीं है। जितनी वायु वायु वहाँ लूट रहा था, अपने अंदर सेना से, किसानों से, शिक्षित समाज से, स्टूडेंट से, अगर ये वाई वाई लूटता, अगर ये देश में से टेक्नोलॉजी ले आ रहा, ये ले आ रहा, तो वहाँ की शिक्षा और टेक्नोलॉजी ले आता तो अच्छा था।
नहीं ला रहे।
मुझे मुझे जिहाद से कुछ नहीं लेना।
आप तो
जिहाद, एक मिनट, जिहाद तो अपने बच्चे पढ़े लिखेंगे तो खुद बना लेंगे, सिर्फ़ मान खुद बना लेंगे, जिहाज खुद बना लेंगे, रडार टेक्नोलॉजी अपनी ले आएँगे।
जहाज जहाज। जब तक बनाओगे तब तक तो चाइना पता नहीं कहाँ पहुँच जाएगा।
ये जो तो एक मिनट,
पैर, पैरेलल चलती हैं सारी चीज़ें। आप बताइए, अगर हमारे देश को अभी त्वरित जहाज़ों की ज़रूरत है तो क्या हम तब तक इंतज़ार करें जब तक हमारे बच्चे तेजस बनाया ना हमने, लेकिन उसका भी उत्पादन उतना नहीं कर पा रहे हैं हम लोग, तो हमारी जो कमी है, जो डेफिसिट है, उसको पूरा करने के लिए टेक्नोलॉजी हमें ऐसा थोड़ी ना कि हम सब कुछ अपने से ही बनाएंगे।
चलो यार, अब
जित
जब तक नहीं बनाने के लिए काबिल है हमें बाहर से भी लेना पड़ेगा।
जितनी ये हाहाकार विपक्ष को लेकर के कर रहे हैं और अपनी वाह वाह लुटा रहे हैं, अगर इनमें इतनी ताकत है तो चीन से वापस ले लो, इनकी ज़मीन दाब रखी है,
कर रहे
किसने दी थी चीन को?
ले लो।
इन्हें दी?
चीन ने,
किसने दी थी?
वो मोदी
मोदी ने अभी दी या ही भी?
आप बता, अक्साई चीन किसने
ने दी।
हाँ।
दिया?
सुन लो बात, सुनो
ये तो
किसने दिया?
बात सुनो, घेरने की कोशिश मत करना।
फालतू बा हाँ घेरने की मीडिया वाले
घेर नहीं, सवाल मैं पूछ रहा हूँ।
हाँ बात बात सवाल पूछ रहे हैं।
पूरा करेंगे। हम्म।
हाँ मैं पूछ रहा हूँ चीन को ज़मीन किसके राज में चली गई?
चीन के ज़मीन उन्होंने घपला करके कांग्रेस के राज में चली गई, ये मानते हैं हम।
हाँ।
हम्म।
अब भी गई।
लेकिन ये अपनी वाह वाह लूट रहे हैं दूसरे देश में जा करके हमने अंदर घुस करके ये किया, अंदर घुस करके ये
हम्म।
नहीं, ये इनकी वाहवा कैसे?
किया।
ये तो सेना की वाहवा है, ये तो
नहीं नहीं
किस ये तो अपनी
सैन्य,
सेना के
अपनी वाह वाह कर रहे हैं, ये तो अपनी वाह, तो सेना के लिए कर क्या रहे हैं ये?
ये तो सेना की दिलेरी है।
अरे सुनो एक मिनट
किसान के लिए क्या कर रहे हैं? पाँच सौ रुपये महीना दे दे।
एक मिनट एक मिनट एक मिनट मोदी जी की एक
आपको क्या लगता है कि सेना ने नहीं घुस के मारा होगा अंदर?
जो करती है सेना करती है, इनकी क्या वाहवाही है उसमें?
एक चीज बताओ, सर्जिकल स्ट्राइक की पॉलिटिकल डिसीजन तो होता ही है, सेना तो जो हमारे नेतृत्व है उसका उसके हाँ हाँ
आप लंबी बात करेंगे मीडिया वाले बात नहीं सुनेंगे। आपने सर्जिकल स्ट्राइक की बात की है।
की किसने, की किसने की?
सुनो सुनो एक
तो आर्मी ने ना।
हाँ आर्मी करेगी।
एक मिनट आर्मी नहीं
आर्मी को क्या दे रहे हैं ये? क्या भूतपूर्व सैनिकों को दे रहे हैं?
सर्जिकल एक मिनट ये मोदी जी भी सुन लो और भी सुन लो और देश के जो भी है रक्षा विशेषज्ञ सुन लो।
क्या दे रहे हैं
सबसे बड़ी गलती मोदी जी ने सर्जिकल स्ट्राइक करके नहीं करी थी, उसके बाद में जो उनकी काबिलियत खोली है, मोदी जी खुद सुन लो, रक्षा विभाग के सुन लो, मैं बता देता हूँ जो वह कार्रवाई खोली थी, अब कैसे वे गए सर्जिकल स्ट्राइक में, क्यों गए, कहाँ को गए, कितने समय पर गए, वो सबसे बड़ी गलती देश के लिए गद्दारी का काम मोदी जी ने करा था।
क्या कहना चाह रहे हैं ये, ये मुझे समझ में नहीं आया इनकी बात।
जिसमें मैं समझा दूंगा।
क्या गद्दारी कर दी? मतलब सर्जिकल स्ट्राइक अगर हमने घुस के मारा हमारे सैनिकों ने, उनको सबक सिखाया,
हाँ। वह कार्रवाई नहीं खोलनी थी,
दुनिया खोलती है सर।
नहीं खोलती सर, इससे पहले भी मैं लड़ाई लड़काया।
ये? ये विपक्ष के पीछे पड़े हुए हैं, हैं?
हाँ।
खुद को नहीं सोचे तुम्हारे कारनामे क्या हैं।
क्या है?
कांग्रेस ने कितने साल राज किया?
सत हाँ साठ साल तो लगभग,
सत्तर साल, साठ कर लो, पचास कर लो।
पचास से साठ के बीच
जब देश आज़ाद हुआ इस इंडिया के अंदर था क्या? क्या था?
इंडिया मतलब देश आज़ाद होने के बाद ही भारत भारत था, उससे पहले कुछ नहीं था भारत।
न, सब कुछ लूट के ले गए थे, सब कुछ लूट लिया था अंग्रेजों ने और मुगलों ने लूट लिया था।
बड़े कौन
उस टाइम पे क्या स्थिति थी हिंदुस्तान की? कांग्रेस ने तो संभाली होगी वो, है? आज ये कहते हैं कि सत्तर साल राज किया, साठ साल राज।
मतलब कांग्रेस ने भारत बनाया, कांग्रेस ने भारत बनाया।
हाँ कहा देखिए क्या बात कर कांग्रेस ने क्यों नहीं बनाया?
कांग्रेस क्यों?
कांग्रेस
फिर कहाँ
अरे कहाँ गरीब
ने देश हाँ।
हटी गरीबी अभी? फिर अभी भी
इसे एक बार बंद कर।
अरे ये तो बने बनाए मकान के अंदर घुस गए, अरे कोठी
हाँ।
आज रामपाल
मिल गई तैयार होगा।
अच्छा।
बस।
ये तो बने बनाए के अंदर घुस गए।
ये नए व्यक्ति मिले हैं मुझे जो कह रहे हैं कांग्रेस ने भारत बनाया।
हाँ
मैंने तो ये सुना था कि भारत किसी की औकात नहीं है।
भाजपा ने बनाया।
नहीं, ना भाजपा ना कांग्रेस किसी की औकात नहीं है भारत को बनाने की। भारत का जो व्यक्ति होता है, भारत का जो इतना मेहनत कश होता है कि वो भारत की ज़मीन जो ज़मीन होती है, जो उपजाऊ इतनी है, इतना मेहनत करता है, इतना बुद्धिमान है, इस देश के नागरिकों ने विपरीत परिस्थितियों में भी अपने देश को चमकाया है। लेकिन जब लोग कहते हैं कि कांग्रेस ने बनाया भारत, तो फिर और या बीजेपी वाले कहें कि उन्होंने बनाया भारत, तो मैं तो यही कहूँगा कांग्रेस और बीजेपी तो मलाई चाटने वाले लोगों में से हैं, इन्होंने भारत नहीं बनाया। सब सरकारें मलाई चाट रही हैं, लेकिन जब लोग, जब पॉलिटिकल आदमी, मुझे लगता है किसी पार्टी से जुड़े हुए हैं आप, हैं?
नहीं मैं किसी पार्टी से नहीं, नहीं।
आप जब आपने ये कहा ना कि भारत था ही नहीं कुछ, तो बड़ा बड़ा अजीबो
हम भूत
अरे
गरीब।
हम भूतपूर्व सैनिक की जाति से जुड़े हुए हैं।
उस समय बहुत सैनिक है। बस।
भाई एक बात बता मैं
बस।
हाँ इधर से आ जाओ, पीछे आ
जब देश आज़ाद ओ
आ जाइए इधर
जाओ, पीछे आ जाओ।
ओ छोटू
पीछे आ जाओ।
हाँ।
इधर आ जा तू, इधर इधर यहाँ यहाँ बैठ, इधर बैठ।
रामपाल यहाँ आ जा।
जब देश आज़ाद हुआ हम बच्चे से थे।
हम्म। हम्म।
लाल बहादुर के शास्त्री के समय हमारे को पहले तो कही शकरगंदी मैं तो जब वो बात याद दिलाता हूँ।
हम्म।
फिर खाया बाजरा ना बाजरा मिला ना मिली शकरगंदी समझ गए?
हम्म। हम्म।
लाल बहादुर शास्त्री ने विदेश
थोड़ा सा पीछे हटके बैठिए।
शास्त्री जी ने विदेश से नए बीज की जाति मंगाई डाई मंगाया खाद मिलाया उससे ना जनता थी भूखी।
उसे।
कांग्रेस ने तीन युद्ध लड़े।
कांग्रेस ने लड़े।
हाँ।
अभी तो ये कह रहे हैं भाई साहब की सेना लड़ती है युद्ध,
कांग्रेस
अरे अरे
उसके
बीजेपी का नाम मत लो, मोदी मत
नाम तो
समय क्या चल।
लो। अभी ये भाई साहब कह रहे हैं कि सेना लड़ती है युद्ध,
आप सुनो सुनो सुनो। एक मिनट नाम तो उसी शासनकाल का होगा जिसमें लड़ाई होती है।
तो मोदी जी का नाम नहीं क्यों नहीं होगा?
अरे क्या है?
अगर सर्जिकल स्ट्राइक में अगर मोदी जी करवा रहे हैं तो क्यों नहीं होगा नाम?
मैं एक मिनट नाम करो पर सर्जिकल स्ट्राइक में जो उन्होंने अरे भाई साहब बात नहीं कर रहे।
कमाल की बात कर रहे हो। अगर वो आरोपी मोदी वो कांग्रेस ने करा तो उसका नाम।
नहीं आप जो है मैं आप बात को मुद्दे से भटकाते
O R
आप आप बताओ, आप बताओ।
हो मोदी की नहीं आने देते आप।
O O R O भी कांग्रेस देगी दे के गई थी जाते वक्त। देगी गई थी क्या आप ये बताओ?
हम्म,
वो आरोपी कांग्रेस दे के गई थी, आप बताइए।
हाँ हाँ कांग्रेस दे के गई है ये ना कहो।
राय पास करके गई है, पास करके गई है।
लागू। हाँ उसने मनमोहन सिंह ने कहा था मेरे पास में चो
ये तो माने ही नहीं।
देखिए मुझे, मुझे तो यहाँ जहाँ तक पता है, शायद मेरी जानकारी में ओ आर ओ पी जब लागू हुआ तो मोदी के राज में ही लागू हुआ, लेकिन अब ये कह रहे हैं कांग्रेस के राज में लागू हुआ।
कांग्रेस।
तो आ, बात तो चल रही थी, चर्चा तो चल रही थी, लेकिन लागू जहाँ हुआ है वो मुझे ये समझ में आ रहा है। अब आप हाँ, हाँ,
एक एक बात सुनिए मैं सबको बता देता हूँ औरत औरत और सांप बने बनाए घर में बढ़ता है और भाजपा सरकार बने बनाए घर में बढ़ी है किसी के बनाए हुए है मैं। भाजपा ने कुछ नहीं करा बने बनाए में। अब तो बना हुआ था।
सांप और औरत बने।
सांप औरत में समझा नहीं, आप समझाओ कहना क्या चाह
अरे मैं कहूँ देखिए समझा तू तू समझा,
मैं बताऊँ एक बात।
ये ये कहने इनका
ओ बा उम्र का
बता दे, समझा दे।
इनका इनका कहने का कहीं ये मतलब तो नहीं है कि सांप और औरत बने बनाए घर पे कब्जा कर लेते हैं।
हाँ हाँ,
मतलब औरतों के बारे में ऐसी ऐसी भाषा का इस्तेमाल
नहीं दूसरे
भाई ये सुन जा तू,
है।
के घर में आती है और अपने में आती है।
सुनो तो। अरे तू
औरत घर बनाती है, मैंने तो ये सुना था परिवार घर मकान मकान अब बना लोगे।
सुनो, बाद में, बाद में, बाद में चल,
अरे भाई
आ, ये तो बहुत ही आपत्तिजनक बात कह रहे हो आप।
देखो जी, हमारी पेंशन का सुनो, अफसर की हमारा विधवा औरत की नौ हज़ार रुपये पेंशन है, अफसर की फैमिली की है अठहत्तर हज़ार, सुनिए यार, चाहे देख लेना। और जो हमारा मेडिकल से कैटेगरी आते हैं, बोर्ड आउट होकर आते हैं, जवान की है उसमें मान लिया दस हज़ार रुपये, अफसर की है सत्तर हज़ार रुपये, उसका ही हाथ अफसर का कटा, वो एक जवान का, दोनों लड़।
ये फर्क है।
हाँ ये बात आप सही कह रहे हो, ये तो गलत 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 हो रहा है।
ठीक है।
देखो हम वो फालतू की बात क्यों करें, तो ये सबके लिए बराबर है।
हाँ।
लड़ाई दोनों ने लड़ी, अपन दोनों लड़ाई में होकर आए हैं बेटे। ये हम किसी पार्टी का नाम नहीं देते। वो फोर्स तो पाई थी कांग्रेस के समय में, भारतीय जनता पार्टी ने बड़म बैठा दिया जब हम नौकरी कर रहे थे, वो फोर्स तो कारगिल के युद्ध में वही वो फोर्स तो कामयाब आई।
तो आपको क्या लगता है कि जो सरकारों के खिलाफ उल्टा सीधा जो लोग बोलते हैं, आरोप लगाते हैं, ये गलत करते हैं?
नहीं, गलत को तो गलत कहा जाएगा, गलत को तो जो आरोप लगते हैं उसको सिद्ध करो, गलत को तो गलत कहा जाएगा। अब ये कहने लगे और हम नहीं कर दिया सब कुछ, हमने नहीं कराया, कांग्रेस ने भी कराया, और भी कोई आया है, सब कुछ किया।
हम्म। ये ये बात सही है।
और जो से कारगिल का जिक्र कर रहे हैं आप, हैं, वो कारगिल मेरे से शुरू हुआ था और मैं उसका चश्मदीद गवाह हूँ।
हाँ।
मैं फोर जाट का हूँ, मेरे से हुई थी कारगिल लड़ाई शुरू।
आप आपसे हुई थी मतलब?
ये मेरे मेरी यूनिट से आप समझते क्यों नहीं, मेरी यूनिट से कारगिल।
अच्छा यूनिट यूनिट में आप लड़े हो, कारगिल लड़े हो।
अरे कारगिल लड़ाई लड़ी, जो छह जवान और एक अफसर कैप्चर हुआ था वो मेरी यूनिट का था और मेरे सामने कैप्चर हुए थे। मोदी को क्या पता, आज मोदी जी कुछ कहो, आज कोई भी कुछ कहो, कारगिल की लड़ाई का मैं सबसे पहला चश्मदीद हूँ और सबसे आखिरी का हूँ। वे छह जवान जो शहीद हुए थे मेरे सीज फायर होने के बाद में मेरे सामने आए थे, मैं वहाँ का हूँ। और आज मोदी कहो कोई कहो, फौजी आदमी को दिया नहीं कुछ भी, सब कुछ काट लिया। और मैं तो राष्ट्रपति जी से, महामहिम से, इनको सबको रिक्वेस्ट कर ली। अब राष्ट्रपति महामहिम सिंह को रिक्वेस्ट है कि इनको दो, नहीं तो मोदी को ये कहना चाहता हूँ आगे इलेक्शन में फौजियों की तरफ से धोखा खाएगा। जैसे रेवाड़ी में समर्थन दिया था ऐसे कभी ना मिला और ना मिलेगा। ये मोदी के लिए सीधा चैलेंज।
बहुत गंभीर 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 बात कह रहे हैं। पूर्व सैनिक नाराज है और नाराजगी झलक रही है। वो साफ साफ कह रहे हैं कि रेवाड़ी की में जिस तरह से जनसभा हुई थी और पूर्व सैनिकों ने खुलकर मोदी सरकार का साथ दिया था, उसके बाद OROP आया। OROP तो आया हुआ था, OROP के साथ जिस तरह की विसंगतियां हुई orop2 में, अभी कहा जिस तरह से अफसरों को पैसा बांट दिया, डिस्ट्रीब्यूशन सही नहीं हुआ।
उससे ज़्यादा आहत हैं। और जब कहते हैं कि भाई पैसा तो तुमने ही दिया, तो डिस्ट्रीब्यूशन का अधिकार सही तरीके से करने की जिम्मेवारी भी आपकी है, राजा की ही जिम्मेवारी होती है या जो प्रधानमंत्री है उसने डिसीजन लिया है तो फिर उसकी जिम्मेवारी बनती है। इस बात को जोर देकर ये लोग कह रहे हैं कि OROP2 में जो विसंगतियाँ हुई हैं, पैसा आपने दिया ये बात स्वीकार कर रहे हैं, लेकिन जिस तरह से उसका बंदर बाट हुआ, अफसरों ने ज़्यादा से ज़्यादा पैसा अपना खा लिया और पूर्व सैनिकों को कुछ नहीं मिला। जवान जेसीओ और सूबेदार जो रैंक है जो वो सब देखते रह गए।
खासकर वीरांगनाओं को।
और, और जो महिला वीरांगनाएं हैं उनकी भी बात हो रही है कि मतलब जिस तरीके से जो आ, उनका अगर शहीद हो जाते हैं, शहीद की विधवाओं के लिए जो पेंशन है बहुत कम है, और वहीं अफसर की विधवा के लिए बहुत मतलब बहुत ज़्यादा ही अंतर है। एक अंतर ठीक तरह के अगर रहता तो ठीक है, लेकिन दस दस गुना का अंतर जब हो जाता है तो दिक्कत तो आएगी। पूर्व सैनिक बराबर डटे हुए हैं, अपनी मांग को रख रहे हैं। मोदी जी अमेरिका में हैं और अमेरिका में रक्षा सौदे भी बड़े बड़े कर रहे हैं, कह रहे हैं कि दुनिया की बड़ी बड़ी डीलों में से एक डील होने वाली है अमेरिका के साथ, जिसमें तोपें आएंगी या तोपें एडवांस होंगी, जिसके अंदर बहुत सारे हमारे ड्रोन की टेक्नोलॉजी लेंगे हम, जिसमें हवाई जहाज़ की भी बात कर रहे हैं, लड़ाकू जहाज़ों की भी बात कर रहे हैं। तो बहुत सारे तीन दिन का है और राजकीय जो हैं अतिथि हैं मोदी जी अमेरिका के। अब देखना ये होगा कि मोदी जी क्या सिर्फ टेक्नोलॉजी ला रहे हैं या सिर्फ जवानों की भी सुनेंगे, जवानों को भी अधिकार की बात करेंगे। आपको क्या लगता है जो विसंगतियां हैं वो दूर होनी चाहिए और पूर्व सैनिकों को उनका हक मिलना चाहिए? अगर मिलना चाहिए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। जंतर मंतर से Mini Sansad के लिए मैं मनोज स्वराजी, जय हिंद, जय भारत।
जय। Thank you.
बहुत गंभीर बात कर रहे हैं कि जिस तरह का अंतर है वीरांगनाओं की पेंशन में और जो अफसरों की पत्नियों की पेंशन में बहुत ज़बरदस्त अंतर है, और सरकार को अगर अब नहीं चेती तो सरकार के लिए मुश्किल होने वाली है। पूर्व सैनिक का संदेश साफ है, करो या मरो की स्थिति है, या तो सरकार इनकी मांगें माने और डिस्ट्रीब्यूशन सही से करे पेंशन OROP2 में जो विसंगतियां हैं, या फिर सरकार 2024 की तैयारी कर ले। सरकार को पूर्व सैनिक सबक सिखाएंगे, ये ऐलान तो कर ही दिया है। देखना है आगे होता क्या है। जन।